हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश सर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL परीक्षा 2023 के 15 मार्च फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, अब आपके एग्जाम्स में काफ़ी क्वेश्चंस रिपीट भी हो रहे हैं, तो दोस्तों अगर आप लोग उनका एनालिसिस करते हैं तो उन प्रश्नों पे पूरी तरह से फोकस करने का प्रयास करें। इसके अलावा दोस्तों जो ट्रेंड में टॉपिक्स चल रहे हैं हमारे क्वेश्चन पूछे जाने के, चाहे दोस्तों करंट अफेयर्स के हों या स्टेटिक जीके के हों, उन पर भी दोस्तों उनके इर्द गिर्द जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन प्रश्नों पर पूरी तरह से दोस्तों फोकस करने का प्रयास करें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग 15 मार्च फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन जो कि आज के फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया, बेसबॉल के एक टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तो दोस्तों नौ खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल में दोस्तों कुल दोनों टीमों में मिला के अट्ठारह खिलाड़ी होते हैं। एक टीम की बात की जाए तो दोस्तों टोटल नौ खिलाड़ी होते हैं। जो लोग नौ खिलाड़ी पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में दोस्तों तीन से चार बार पूछा जा चुका है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन दोस्तों, यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल के विजेता कौन है? तो यह है दोस्तों कार्लोस अल्कारेज, जो कि स्पेन के हैं, ये भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोपिका वर्मा किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो ये दोस्तों मोहिनीअट्टम से है, और मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का है, हम लोग रट चुके हैं बार बार। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रासायनिक नामों से जुड़े हुए क्वेश्चन दोस्तों हम लोग सबका कर चुके हैं, बार बार इनका रिवीजन भी कर चुके हैं। तो यहाँ से दोस्तों आप लोगों के क्वेश्चंस ना ही मिस होने चाहिए दोस्तों और ना ही गलत होने चाहिए। क्वेश्चन है, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? तो नियासिन होता है। अगला क्वेश्चन, अमृतसर की संधि किनके बीच हुई थी? तो ये महाराजा रणजीत सिंह व ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुई थी, ध्यान देंगे। 1809, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, इस भी, भी पूछ लिया जा सकता है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मंगल ग्रह अपनी परिक्रमा कितने दिनों में पूरी करता है? मंगल ग्रह अपनी परिक्रमा कितने दिनों में पूरी करता है? तो दोस्तों इसको छह सौ सतासी दिन लगते हैं, यानी यहाँ हम कह सकते हैं दोस्तों छह सौ सतासी दिनों का एक वर्ष होता है। जैसे ही दोस्तों हमारे यहाँ यानी कि पृथ्वी को दोस्तों सूर्य की परिक्रमा करने में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट व छियालीस सेकंड का समय लगता है। तो लगभग दोस्तों हम लोग तीन सौ पैंसठ दिन को एक साल मानते हैं। वैसे ही दोस्तों यहाँ तीन छः सौ सतासी दिन दोस्तों मंगल ग्रह को सूर्य की परिक्रमा करने में लगता है। अगला क्वेश्चन है, किस जनरेशन के कंप्यूटर में निर्वात का उपयोग होता है? तो दोस्तों निर्वात एक नलिका है, हम लोग पढ़ते चले हैं दोस्तों इसके पांचों जनरेशन के बारे में। तो ये दोस्तों प्रथम जनरेशन में है, जिसे वैक्यूम ट्यूब या निर्वात नलिका हम लोग कहते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा दोस्तों प्रथम जनरेशन। आगे चलेंगे हम लोग।
क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा पृथ्वी टू, ध्यान देंगे ये चीज़, मिसाइल का परीक्षण कहाँ से किया गया? तो ये ओडिशा से किया गया दोस्तों, ओडिशा राज्य के चांदीपुर स्थान से 10 जनवरी 2023 को। तो उड़ीसा के चांदीपुर से जो लोग अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, साइना नेहवाल ने कब ओलंपिक में कांस्य पदक जीता? सबसे पहले ध्यान देंगे दोस्तों, कांस्य पदक था वो, और ये दोस्तों 2012 में इन्होंने जीता था लंदन ओलंपिक में। जो लोग दोस्तों 2012 लंदन ओलंपिक यानी कि जो हमारा सन पूछा गया दोस्तों, इस भी 2012 टिक किए हैं, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ध्यान दीजिएगा, लंदन ओलंपिक था 2012, इसमें दोस्तों साइना नेहवाल ने कांस्य पदक जीता था। अगला क्वेश्चन है, हिंदी राजभाषा के लिए संविधान में कौन सा अनुच्छेद है? तो अगर ऐसे करेक्ट क्वेश्चन यही आएगा दोस्तों तो इसका आंसर आंसर तीन सौ तिरालीस होगा, यानी अनुच्छेद 343। हिंदी राजभाषा के लिए संविधान में कौन से अनुच्छेद हैं? तो तीन सौ तिरालीस हैं दोस्तों। अब इसके अलावा दोस्तों इसमें जो और चीज़ें दी गई हैं 343, 1, 2 ऐसे करके दी गई हैं, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस। आगे चलेंगे दोस्तों हम लोग, और भी दो क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दोस्तों, भारत और चीन का बॉर्डर कितने भागों में बटा हुआ है? तो टोटल तीन भागों में है। जो लोग तीन भागों को अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, और इस शिफ्ट का हमारा लास्ट क्वेश्चन, रस्किन बॉन्ड ने कौन कौन सी पुस्तक लिखी है? तो दोस्तों इसके दो ऑप्शन थे, थोड़ा सा डिफिकल्ट थे, तो वहाँ से दोस्तों हमें क्लियर ऑप्शंस नहीं पते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे तीन बुक है इनके जो लिखा हुआ है, the blue umbrella, the room on the roof और चेरी ट्री। अगर इनमें से ऑप्शन थे दोस्तों, जरूर ही थे क्योंकि क्वेश्चन यही था। तो दोस्तों अगर इसमें से आप लोग आंसर अपना टिक किए हैं तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो ये थे दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट पंद्रह मार्च के प्रश्न जो मुझे प्राप्त हुए जीके जीएस और करंट अफेयर्स के। हम लोगों ने दोस्तों इसको अच्छी तरह से सॉल्व किए हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस के साथ। Thanks for watching.